हेलो गाइस, मैं आज आपको बताऊंगी कि मैंने अपने Subscriber को कैसे बढ़ाया, जो लगभग 2000 से ऊपर हैं, 2080 के करीब। और मैं आपको इसमें बताऊंगी मैंने कौन सी ट्रिक यूज़ की है। दो दो साल से लगभग मेरे 150, 180 ऐसे करीब थे Subscriber. फिर मैंने काफ़ी वीडियोस देखी और वो वाली ट्रिक यूज़ की, तो सच में मेरे एक महीने में 2000 से ज़्यादा Subscriber मैंने बढ़ा लिए हैं। और मेरा वो जो 1000 का क्राइटेरिया है वो भी पूरा हो गया है। अब बस वॉच टाइम का क्राइटेरिया रह रहा है, तो उसके लिए मैं वीडियोस बनाऊंगी, तो वो भी लगभग एक साल में या एक साल से पहले पूरा हो जाएगा। Shorts के थ्रू तो मेरा वॉच our time पूरा वॉच टाइम पूरा हो गया है, बट जो वीडियोस के थ्रू 365 डेज़ में करना होता है वो अभी नहीं हुआ है, वो बहुत कम है, क्योंकि Shorts का टाइम काउंट नहीं होता है और उसके लिए आपको वीडियोस भी साथ में बनानी पड़ेगी। तो इसलिए मैं अब वीडियोस पे ज़्यादा ध्यान दूंगी। आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी वीडियो भी बनाई है और <clears throat> Shorts का आपने देख ही लिया है कि Shorts में देखिए एट के, थर्टी, फिफ्टी थ्री के, फिफ्टी के, इतने मतलब फिफ्टी फाइव के तक व्यूज़ आए हुए हैं, जो डेली बढ़ ही रहे हैं। तो Shorts के थ्रू तो मेरे बहुत अच्छा हो गया है, Shorts के थ्रू पूरा टाइम पीरियड भी हो गया है, बट वो काउंट ही नहीं होता। तो अब उसके लिए मुझे वीडियोस पे जाना पड़ेगा। तो आप देखिए कैसे हम Shorts मतलब Shorts के थ्रू हम अपने इस 1000 वाले क्राइटेरिया को पूरा कर सकते हैं।
तो हम youtube ऐप पे जाएंगे और वहाँ से कोई भी Shorts उठाएंगे। उस Shorts के साइड में ना रिमिक्स का ऑप्शन होता है, तो वहाँ से हम ग्रीन स्क्रीन करेंगे और ग्रीन स्क्रीन करने के बाद उस वीडियो को आप छोटा बड़ा कर सकते हो, 15 सेकंड्स का भी कर सकते हो और 60 जितनी है मतलब उतना भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। फिर आपको ना उस ग्रीन स्क्रीन वीडियो पर मतलब रिएक्शन देना है, कुछ ना कुछ आपको बोलना है या हाथ पैर, हाथों से, आंखों से कुछ ना कुछ उस पर रिएक्शन आपको देना है, बोलना है, वॉइस ओवर करनी है उस पर। फिर then उसके बाद आपको एक उसको ओके करेंगे तो वॉइस ओवर का भी ऑप्शन आएगा, फिर आप उस पर वॉइस ओवर भी कर दीजिए उसके अकॉर्डिंग जैसा आपको उसमें दिख रहा है। फिर उसके बाद उसको ओके कर देंगे, डन। और उसके बाद फिर हम ये टाइटल लगा देंगे, जो भी उस पर टाइटल लगे हुए हैं, जो आपको लगता है कि ये टाइटल लगाने हैं वो सब टाइटल उसमें लगा के और फिर उसको टाइटल को कॉपी करके सेम डिस्क्रिप्शन में लिख देना है, सेम ही। और ये देखिए फिर इसको अनलिस्टेड रहने देना है, ये जो ऑप्शन होते हैं, और no it's made not made for kids, इसमें ये वाला सेलेक्ट करना है। और नीचे कमेंट्स आप ऑन भी कर सकते हैं, ऑफ भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है।
ठीक है, इसके बाद आप हम चलेंगे, इसको अपलोड शॉर्ट कर देंगे then, और उसके बाद ये हमारा वाई टी स्टूडियो में चला जाएगा। तो जैसे कोई भी आप Shorts ले सकते हैं और उसको आपको जब आप डिस्क्रिप्शन लिखोगे तो उसमें आपको क्रेडिट टू करके भी उसका चैनल का नाम दे देना है ताकि आपको कोई आगे दिक्कत ना हो। ठीक है, उसके बाद आपको उसके बाद आपको वाई टी स्टूडियो पे जाना है और वाई टी स्टूडियो में जाके आप कंटेंट पे जाएंगे, कंटेंट से Shorts पे जाएंगे और Shorts में फिर आपने जो वीडियो सेलेक्ट की थी, वीडियो मतलब जो Shorts डाला है वो आपका आ जाएगा। जैसे देखिए मैंने तो पहले ही डाल रखा था तो उसको ये पब्लिक दिखा रहा है, आपको वो यहाँ पर अनलिस्टेड ही दिखाई देगा। तो आप फिर इसमें ना डिस्क्रिप्शन अच्छे से लगा दीजिएगा और टैग्स भी बहुत अच्छे से लगाने हैं आपको सारे, जो मतलब आपके वीडियो में दिख रहा है उस उस उसको सारे चीज़ों को आपको टैग लगाना है। जैसे साउंड है, टेनिस है, है ना, टेनिस रैकेट है, और ए ऑस्ट्रेलियन ओपन है, इस तरह से देखिए मैंने लगाया हुआ है डिस्क्रिप्शन। तो इसमें मैंने नाम भी लिखा हुआ है चैनल का। और आपको करना क्या है कि इसमें जो जैसे क्या शॉर्ट है और फिर मैंने स्लैश लगा के ये किया है, Shorts क्या लगाया है, मतलब वो वर्ड ना थ्री टाइम्स कम से कम रिपीट होना चाहिए जो आपने टाइटल में लिखा है। आगे पीछे उसके शब्दों को करके आपको वो तीन बार कम से कम लिखना है। और फिर अपने चैनल का नाम भी आपको दो से तीन बार लिखना है। जैसे मैं लिखती हूँ कि yuvimalik और yuvimalik Shorts, yuvimalik Malik, इस तरह से करके। और फिर मैं इसमें टैग्स लगाती हूँ ये इस तरह से ही, shorts, shorts, trending, trending shorts, trending, viralvideos, vlogs सब लगा देती हूँ मैं। और ये मैंने अपने चैनल की सेटिंग में भी लगाए हुए हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर सब यूवी के चैनल के नाम से, youtube से, और जो जो इस वीडियो में आया है, दिखा है, मतलब हमें जैसे बॉल दिखी है, स्पोर्ट्स दिखा है, टेनिस दिखा है, है ना, ऑस्ट्रेलियन ओपन दिखा है, इस तरह से वो मैं सब लिख देती हूँ इसमें। तो ये तो ये सारा कंप्लीट करके और फिर मैं अपना वाई टी स्टूडियो पे सेव कर देती हूँ इसे। और फिर लास्ट में इसको पब्लिक, इसका जो ऑप्शन होता है ना पब्लिक वाला, ये पब्लिक कर देती हूँ। और बस फिर इसको एक बार स्क्रॉल करके छोड़ देती हूँ। उसके बाद आप इसे थोड़ी देर बाद देखेंगे, आपको नेट मतलब अपना ऑफ नहीं करना है, बस ऐप से बाहर आ जाना है। और फिर आप अपना एक, एक दो घंटे बाद देखेंगे तो उसमें बहुत सारे व्यूज़ आ जाएंगे। और धीरे धीरे करके वो दो एक या दो दिन में आपकी पाँच छः के पहुँच जाती है। तो इस तरह से मैंने अपनी ये वन थाउजेंड Subscriber वाला क्राइटेरिया पूरा किया है सिर्फ एक महीने में, लगभग एक महीने ही हुआ है अभी तक, और मैंने ये अपना क्राइटेरिया पूरा कर लिया है। तो आप तो आप भी अपना क्राइटेरिया ऐसे पूरा कर सकते हैं। देखिए अलाउ वीडियो एंड रीमिक्स का ऑप्शन आता है, इसको ओके करना है। फिर आपको अपनी कैटेगरी चूज़ करनी है। जैसे मैंने पीपल एंड ब्लॉग्स चूज़ किया हुआ है, तो आपको भी यही कैटेगरी लगानी है, क्योंकि ये कैटेगरी सब चीज़ में काम करती है। और फिर आपको ये वीडियो जो है सेव कर लेनी है पब्लिक करके, और बस फिर आपको दो चार दिन देख के बाद आप देखेंगे कि आपके व्यूज़ टेन के से अबव या टेन के के आसपास और ज़्यादा भी, मतलब एक हफ्ते में फिफ्टी के तक भी पहुंची है मेरी कई वीडियो। तो इस तरह आप देख सकते हैं। जैसे ये देखिए एरर अपडेटिंग वीडियो आ रहा है, तो मैंने इसमें क्या किया है, ज़्यादा टैग्स लगा दिए हैं। तो कुछ टैग्स आप हटा दीजिए, फिर कुछ टैग्स आप हटाएंगे तो देखेंगे कि वो फिर से अभी भी इसमें शायद ज़्यादा है, तो इसलिए फिर से दोबारा दिखा रहा है। फिर से एक दो टैग हटा के देखती हूँ मैं, एक दो टैग हटा के, क्योंकि ये शायद मेमोरी ज़्यादा हो जाती है और अभी भी नहीं मान रहा है, अभी भी एरर अपडेटिंग दिखा रहा है। तो एक दो और जो आपको लगे कि ये वाले टैग हटा देने चाहिए तो वो आप इसको हटा के देख सकते हैं। अभी देखना एक दो और मांग रहा है शायद, अभी ये वाला हटा के देखते हैं। हाँ देखिए अब हो गया ना। तो ये जो है ना, इस वजह से भी एरर दिखा देता है कि आप टैग ज़्यादा लगा देते हो, तो आप थोड़े टैग कम कर के देख लेना, ये कोई इशू नहीं है, बट आपको इसमें थोड़ा सा टैग हटाने पड़ेंगे अपने और वीडियो सेव हो जाएगी। और आप देख सकते हैं दो हज़ार सत्तर मेरे Subscriber हो चुके हैं और ये सिर्फ विद इन वन मंथ में है। आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ। आप पीछे देखेंगे कितने डेज़ हुए हैं, तो आप इतने डेज़ का आइडिया लगा के देख सकते हैं। लेकिन वो Shorts के जो टाइम है ना, आवर्स का, वो काउंट नहीं होता है, सिर्फ वीडियो का काउंट होता है। इसलिए देखिए एट आवर्स ही दिखा रहा है। इतनी मैंने मेहनत की है, बट ये है कि Subscriber का जो टारगेट है वो मैंने अचीव कर लिया है। जो अब वीडियोस पे काम करना है, तो अब जो बच्चों के डेली वीडियोस बना के उसको डालूँगी और ये भी क्राइटेरिया भगवान करेगा पूरा, है ना।
ये देखिए कितने व्यूज़ आए हुए हैं, सत्रह हज़ार चार सौ अड़सठ पिछले अड़तालीस घंटे में आए हुए हैं। और आप मेरी सारी वीडियोस को देखेंगे तो कोई ट्वेंटी थ्री के, फिफ्टी के इस तरह से आए हुए हैं। आप सेलेक्ट ये करना कि जो इस पे मिलियंस में व्यूज़ आए ना, उसी पे आप रिमिक्स करना अपना। या तो आप कोलैब कर सकते हैं उसमें, या उसकी यूज़ साउंड कर सकते हैं, या फिर आप उसमें ग्रीन स्क्रीन कर सकते हैं। ये सब आप उसमें चारों ऑप्शन में से कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन आपको उसमें जो क्रेडिट है वो देना होगा। और आपको अगर ग्रीन स्क्रीन वाला करना है तो उसमें आपको रिएक्शन ज़रूर देनी है। रिएक्शन नहीं दोगे, कुछ नहीं बोलोगे, सिर्फ देखते रहोगे तो वो आपका पार्ट उससे पूरा नहीं होगा। आपको उसमें रिएक्शन और वॉइस ओवर करना पड़ेगा ताकि वो वीडियो आपकी हो सके। और पूरी वीडियो पे नहीं करना, वीडियो का कुछ 45 सेकेंड, 50 सेकेंड या 15 सेकेंड इतने में आपको वो करना है, ठीक है। अब आपको समझ आ गया होगा कि मैं क्या समझा रही हूँ। तो देखिए, और मैं अब आपको अपना वाई टी स्टूडियो में डैश डैश मतलब डेस्कटॉप जो होता है पूरा का पूरा चैनल दिखाई देता है, उस पर मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने कितने दिन में, आप मानेंगे नहीं तो इसलिए मुझे प्रूफ दिखाना पड़ेगा। देखिए ये मेरे लास्ट 365 डेज़ में फाइव लाख सेवेंटी थ्री थाउजेंड दिखा रहा है, है ना। बट अगर मैं लास्ट 90 डेज़ डालूँगी तो आप देखिए लास्ट 28 डेज़ में ये दो लाख पचानवे हज़ार, मतलब पिछले दो अट्ठाईस दिन में मैंने इतने अचीव किए हैं। और लास्ट 90 डेज़ में मैंने पाँच लाख चालीस हज़ार, मतलब आप देख लीजिए कि तीन महीने में मैंने पाँच लाख किए हैं। और टोटल मेरे कितने हैं, पाँच लाख अठहत्तर हज़ार, मतलब उससे पहले कुल मेरे तीस हज़ार व्यूज़ ही थे। और ये सारे मैंने अभी इसी टाइम में पूरे किए हैं ये व्यूज़, है ना, आप देख सकते हैं। और इसमें वॉच आवर्स भी आप देख सकते हैं, फोर के मेरे नाइन्टी डेज़ में हो चुका है अभी, मतलब प्लस है थ्री सिक्सटी फाइव अगर आप डालेंगे, जैसे एक साल का टाइम पीरियड होता है, तो फोर पॉइंट कुछ, फोर पॉइंट एट के समथिंग है। लेकिन अगर आप लास्ट नाइन्टी डेज़ भी डालेंगे मेरे, मैंने आपको दिखाया जैसे, तो फोर के आवर्स तो मेरे पूरे हो चुके हैं, लेकिन वो हुए किसके, Shorts के, जो youtube मानता नहीं है। तो इसलिए अब मुझे वर्क करना पड़ेगा वीडियोस पे, है ना, लॉन्ग वीडियोस। तो लॉन्ग वीडियोस बना के डालना पड़ेगा और उससे जो व्यूज़ आएंगे, अब देखो वो कब तक पूरे होते हैं। आप लोग अगर सपोर्ट करेंगे तो वो एक दो वीडियो से भी हो सकता है, है ना। और
आप लोग अपना प्यार दिखाएंगे तो वो बहुत ही जल्दी हो भी जाएगा कवर। देखिए टेनिस बॉल वाला मैंने कल ही डाला था और नाइन के इस पे व्यूज़ आए हुए हैं, है ना। लेकिन आपको इसमें ना क्रेडिट ज़रूर देना पड़ेगा। जो Shorts आप किसी के यूज़ करेंगे तो उसमें आपको अपनी भागीदारी दिखानी पड़ेगी कि इतने इतने जो हैं इस, ये इसमें मैंने अपना कुछ पार्ट दिया है, है ना, रिएक्शन दिए हैं, वॉइस ओवर किया है, इसे टैग्स लगाए हैं, टाइटल दिया है, तो ये आपका उसमें वर्क दिखेगा तो youtube उसको मानता है। और ये देखिए आप फोर के मेरा लास्ट नाइन्टी डेज़ में दिखाई दे रहा है आपको, है ना। और Subscriber भी मैंने देखो कितने प्लस किए हैं, one point nine K last nine ninety days में मैंने उन्नीस सौ सब्सक्राइब Subscriber गेन किए हैं। आपको दिख गया ना लाइव प्रूफ, मैंने आपको पूरा दिखा दिया है। उससे पहले वन एट्टी से नीचे ही थे, मतलब दो तीन साल से एक दो एक दो ऐसे बढ़ता था। फिर मैंने काफ़ी वीडियोस सर्च की, थोड़ा इंटरेस्ट लिया इसमें youtube पर कि सब बना रहे हैं, देखते हैं क्या ट्रिक यूज़ हो जाती है क्या, और ये ट्रिक काम कर रही है, ये तो बहुत ही अच्छा काम कर रही है। डेली पचास साठ Subscriber डेली बढ़ते हैं। आप भी यूज़ करेंगे तो आपको भी पता चलेगा और आप भी इसको कोशिश कर सकते हैं, इस पर अपना ध्यान लगाएंगे तो। अगर आपको अपना चैनल को ग्रो करना है, क्योंकि मैंने तो अपना चैनल ग्रो कर लिया है, Subscriber बढ़ा लिए हैं, बस watch our time, watch hour मुझे पूरा करना है जो वीडियोस से पूरा होगा। सो देखिए आप कितने new, new जो व्यूअर्स हैं वो आए हैं। जो मेरे पुराने घर के आसपास के लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा था वो तो एक दो ही देखता है, बाकी सारी वीडियोस जिसने भी देखी है, जितने भी Shorts देखे हैं वो सब new हैं, आप देख सकते हैं इसमें। और ये देखिए आप कितना हाई हुआ है, मतलब मेरा ये डाटा है ना, दिख रहा है आपको कि पिछले एक डेढ़ महीने में कितना मैंने इसको गेन किया है। तो इस तरह अगर आप भी कोशिश करेंगे तो आपका भी चैनल ग्रो करेगा और आपका भी चैनल मोनेटाइज जल्दी हो जाएगा, लीगल वे में मतलब, है ना। ये देखिए सारी ये मेरी लॉन्ग वीडियोस है जिस पे मतलब कम व्यूज़ आए हुए हैं और कॉपीराइट वो एक वीडियो पे आया है जिसमें मतलब मैंने एक म्यूज़िक लगा रखा है, उसकी वजह से आया है, लेकिन उसका चैनल पर कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा उस साउंड से। वो youtube ने बताया हुआ है उसमें कि इस, इससे आपके चैनल पर कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं, ठीक है। देखिए नाइन्टी के ये मेरे सब Shorts हैं जिसमें आ, मतलब बहुत व्यूज़ आए हुए हैं और फाइव लाख से ऊपर व्यूज़ हैं अभी मेरे पास लास्ट नाइन्टी डेज़ में। तो आप लोग मेरी वीडियोस को देखेंगे और सपोर्ट करेंगे, है ना। मैंने तो इस यही ट्रिक लगाई है। अब आप देख, आप आपको कुछ समझ आया हो तो आप भी अपने वीडियोस में अपने चैनल पर ये ट्रिक अपना सकते हैं और बताएंगे, बताना मुझे कि हाँ ये काम करा या नहीं किया इस ट्रिक ने आपके लिए, है ना। तो चलो, आपने पूछा था कि कैसे Subscriber बढ़े, तो मैंने आपको बताया। Thank you for watching.